मुस्लिम बॉल सेट कुंदर्की का विदान सबा उपचुनाव दिल्चस्प दिखाई दे रहा है एक तरफ बीजेपी ने ठाकर उम्मीदवार पर दाउं खेला है तो वहीं स्पी और बीस्पी ने मुस्लिम उम्मीदवार पर दाउं चला है चंदश्वेकर और ओवैसी ने भी अपना उम्मीदवार उतार कर टक्कर को कांटेई का बना दिया है क्या है कुंदर्की का स्यासी समिकरण एक रिपूर्ट के जरी आपको दिखाते हैं उपचुनाव के रण में तमाम पार्टियां अपने अपने दाउं चल चुकी हैं मुरादाबाद की कुंदर की विधान सभा में 2022 में समाजवादी पार्टी के जियाउर रह्मान बर्क ने पाजी मारी थी 2024 लोकसभा चुनाव में बर्क सांसत बने तो अभी सीट पर फिर चुनाव होने जा रहा है मुसल्मान बोटर्स के दबदबे वाली सीट पर एसपी का पल्डा भारी माना जा रहा है लेकिन बीजेपी कली टककर का दावा कर रही है इस समय मुराद की कुंदर की विधान सभा में है जहां 13 नमंबर को अप्चुनाव होना है कुंदर की विधान सभा में जिया और रह्मान के सांसत बंदे के बाद यह सीट खाली हुई थी जिस पे अरव चिनाव होना है यहां 65% मुसलिम मत दाता है तो वही 35% यहां हिंदू मत दाता है पीजेपी ने इस सीट से ठाकुर रामवीर सिंग को उता रहा है तो वही समाजवादी पार्टी ने हाजी रिजवान पर दाउं खेला है उधर मुसलिम और दलित वोटों का समिकरान देखते हुए बीएसपी ने यहां से रब्तुल्ला और चिद्दा को टिकट दिया है आज सीधे डारेक्ट मा के खाते में जा रहा है और मा अपने बच्चे को कैसे भी कपड़े बनाया कैसे भी जूते दिलाए पहले दो सो रुपए के जूते जाते थे और आट सो रुपए दलाल खा जाते थे दूसरी सरकारों में यह बेवस्ता है पहले रासन डीलर के यहां कर दक्ति ने डिफ्लमेंट दिया है इनरला कों से 50 गार्णिंट की सदर्कां पर कामों पर आट भी पार्टी होज़ती आपूज आए अपनी योजना के नहीं पर वोट मांगती है अपने विकास के नम पर वोट मांगती है ओन लोगों विकास किया है जो चुनाव पिर्चार को रोज निकलते हैं, हमें बहुत स्योग मिल रहा हैं यहां पर जनता का, और मैं यहां की जनता से एक दर्खास्त एक अपील करूँआ, कुंदर की सीट मुसलिम बाहुल्य है, यहां करीब 65 प्रतिशत मुसलिम और 35 प्रतिशत अन्य वोटर्स हैं, साफ है कि इस सीट पर मुसलमान वोटर निर्नायक होता है, तो चुनावी समिकरान एक तरफा दिखते हैं, लेकिन मैदान में कई मुसलिम उम्मिदवार होने की वजह से, इस बार काटे की तक्कर मानी जा रही है, आपर सबसे बड़ा जो फैक्टर है, 62 परसेंट और 38 परसेंट का है, 38 परसेंट हिंदू है, 62 परसेंट मुसलिम और अधर्स कौम जाती हैं, उसको लेकर ये चला आ रहा है, एक तरफ समाजवादी पार्टी ये कह रही है, कि ये चुनाओ बीजेपी नहीं लड़ लई, सीधा सीधा प्रिशासन लड़ लड़ा है, कुंदर की विधान सभा की जनता के मुद्दो का जिक्र करें, तो विकास अभी भी सबसे पहले पायदान पर है, कुंदर की के विधान सभा उप्चुनाव के समिकरन अभी कांटे की टक्कर दिखा रहे हैं, लेकिन चुनावी हूट की सकरवट बैठेगा, इसका खुलासा तो 20 नवंबर को नतीजों से ही होगा, जो भी यहां से बिधायक चुना जाता है, वो हमेशा मुस्लिम बोटर से ही चुना जाता है, यहां के स्थानी मुद्ध क्या है, यहां जनता को कैसा बिधायक चाहिए, यहां क्या क्या समस्या है, सीधे यहां जनता से बात करेंगे और सीधे जनता गिराए जानेंगे कि क्या यहां के स्थानी मुद्ध है, कैसा उनको यहां बिधायक चाहिए. इसके लावा कुंदर्की की जनता के मन में क्या है? एक रिपूर्ट के जिरी आपको वो भी दिखाते हैं हमेशा मुसलिम बोटरों ने ही यहां से अपना विधायक चुना है हमारे साथ कुछ यहां जनता मौजूद है हम सीधे यहां की जनता से जानेंगे कि किस तरह के यहां चुनावी मुद्दे रहे हैं कैसा उनको यहां का विधायक चाहिए और क्या यहां जमीनी इस तरपर जो है वो यहां काम होने है और क्या यहां की समस्या है यह बताई क्या नम है आपका मेरा नाम रिजवान अली रिजवान जी यहां उपचुनाव होना है क्या के यहां की कुंदर की बिदानसभा की दिक्कत है यहां का तो दिक्कत तो बहुत लंबी चोड़ी दिक्कत थी यहां पर आज तलक मुस्लिमी संसद और एह मेले रहे हैं आज तलक इतियास में लेकिन चुनाव में जीत के तो चल यान आपका कमल सिंग्प्रजाब इसान सबस्था थे यहां और तो अमने को वह अब उने के आते हैं यहां क्या क्या समस्याइं है यहां पर सभी चले जाओ सारे जंगल बानी भरापड़ा नहां हमारे यांगे बंद करा दिये गया है उसको बिगास कोन करें गाने उसको नाले कोन खुलबाया गान किया है पूरे जंगल में पानी वर्यापड़ा सारी फचल मारी बड़ी है केसा बदायक चाई हमें बदायक ही की जंता हम चुल लिए है उपकी बार इंदू हो एस पागा बनाना है। क्योंकि यह कोशी नदी हमारे पास में है और गिरिस्त हमारे जंगल वो सब बाढ़ गिरिस्त में आते हैं यहां पर फसल का कोई नहीं नहीं अभी तक कोई विदायक MP आकर यहां देखता है कि बाढ़ है आकर देखा जाए पब्लिक के जो भी समस्या उसको सुना जाए ऐसा को कोई यहां पर मंतिर विदायक कोई नहीं आता है कि अनसबाब मुस्लिम बहुले सीट है कि यहां सबसे पहले तो ही पताई यहां समस्या क्या है यहां कि समस्या यह सर काम यहां पर हमारे हैं कोई भी विदायक बनकर जाता है और फिर पुलट के लिए यहां था काम नहीं होत युवा हो युवा होने के नाते क्या क्या देखेंगा विजय पी ने पूरी ताकत जोग दिये सीम जोगी पश्चमित्र पदेश से प्रचार शुरू करेंगे सीम जोगी तीन दिनों में सभी नव विदान सभासी जोपर जनसभा करेंगे आठ नव और ग्यारह नॉमबर को सीम जोगी की जनसभाएं होनी है उधर डिप्टी सीम किश्व परसाद मौरिया और वजेश पाठक भी तावरतोर जनसभाएं करेंगे आठ नॉमबर को गाज़बाद पुंदर के और मीरापुर में सीम जोगी की जनसभा होगी नौ नॉमबर को सीसा महू करहल और खैर में और ग्यारा नॉमबर को कटेहरी पूलपुर और मजवा में सीम जोगी की जनसभा प्रसावी दे उप्चुनाव में भारती जंता पार्टी चुनावी परचार अभियान में पूरी ताकत जोकने जा रही है दरसल खुद मुक्यमंत्री योगी आयतनाथ भारती जंता पार्टी की उप्चुनाव के चुनावी परचार अभियान की कमान समाले हुए है मुक्हमंत्री योगी आयतनाद की तीन दिनों में नो जनसभाएं उत्तर प्रदेश की उपचुनाओ की सभी विधान सभा सीटों पर होंगी ताबर तोड़ जनसभाएं मुक्हमंत्री योगी आयतनाद की आठ नॉम्बर से सुरू हो जाएंगी यही नहीं, CM योगी समेथ दोनों डिप्टी-CM, भारती जनता पार्टी के प्रदेश के दजभुपेंड चोधरी और इसके अलावा महामंत्री संगठन धर्मपाल, सभी ताबर तोड जन समाय करने जा रहे हैं डिप्टी-CM, केश्व परसाद मौरिया ने विधान सबाव उप्चुनाओ को लेकर समाजवादी पार्टी पर हमला बोला केशो परसाद मौरिया ने कहा कि समाजवादी पार्टी उपचुनाओं में बुरी तरीके से हार रही है उन्हेंने पीडिये को फर्जी बताया हाजपा की सरकार 2027 पे तीसरी बार भी बनेगी उपचुनाओं से उसकी शुरुबात होगी पीडिये की जो बात कर रहे हैं लगातार पॉल्टर बार चलना है पीडिये मतलब परिवाद डबलप्मेंट एजेंसी के लावा कुछ नहीं है और पीडिये के नाम पे जितना धोखा देना था हमनों लोकसभा चुनाओं 2024 में दे लिया है अब उनका फर्जी पीडिये नहीं टिकने वाला नहीं चलने वाला नहीं टिकने वाला अब डिप्टी सीम केश्व परसाद मौरिया का सीधे तोर पर कहना है कैमावन उपेन के साथ संक्यत प्रसाद नियूजटीन लखना उदर डिप्टी सीम ब्रजेश पाठक ने भी दावा किया कि इस बार के उपचुना में विपक्ष का सूप्रा साफ हो जाएगा अब डिप्टी सीम प्रजेश पाठक जी हमारे साथ में है सर आज कैबिनेट की बाइठक है और अखलेश यादो लगातार कह रहे है कि मठादीश बांचने का काम कर रहे है समाजवादी पार्टी हमेशा अराजटता गुंड़े की बात करकी है इनके ही राज में गुंडे पलते हैं भारती जन्ता पार्टी की सरकार सुचिता पारदर्शिता के साथ सबका साथ सबका विकास सबके विश्वास के आधार पर काम कर रहे है और उत्तर प्रदेश में क नौ सीटे भारती जनता पार्टी जीतेगी कैमरावन उक्रेंद के साथ संकेत इसरार नियूजर टीम लखनो सीएम जोगी के बयान के बाद समाजवादी पार्टी और बीजेपी में पोस्टर वार जारी है अब लखनों में समाजवादी पार्टी कार्याले के बाहर अकलिव शादों के पोस्टर लगाए गए हैं पोस्टर पर लिखा है 2024 का जननायक, 2027 का महनायक S.P. निताज जितेंदर प्रताप सिंग ने ये पोस्टर लगवाया है उत्तर परदेश में होने वाले उपचुनाओं के बयार में समाजवादी पार्टी कार्याले के सामने रोजाना नई पोस्टर नई होर्डिंग लगती है मुखवंद्री योगी आधितनात के बयान के बार लगातार समाईवाधी पार्टी के कार्याले के सामने विबिन तरह के पोश्टर दिखाई देते हैं एक नया पोश्टर फिर से लगा है समाइबाधी पार्टी कार्याले के ठेक सामने इसमें अकले श्यादों को दोहजार चुनाओं का रजल्ट आया है उसको देखते हुए उनको जन नायक बताया गया है और दोहजार सताइस का महा नायक फिर से बताया गया है यह होडिंग ना बटेगा उस तरह की पोश्टर लगाए गये थे तो मान की चलिए कि 13 तारीक को 13 नमंबर को उप्चुनाओं के जब मद्दान होगा उससे पहले दोनों तरफ से पोश्टर वार अपने शरम पर है और इस बीच यूपी में सीम जोगी के बटेंगे तो कटेंगे वाले नारे पर सियासत तेज हो गई है सरकार पर विपक्ष के हमलावर होने के बीच डिप्टी सीम केश्व पसाद मौरिया ने अखली शादो पर बड़ा हमला बूला केश्व पसाद मौरिया ने कहा कि जब अखलेश सरकार चलाते थे तब चारो तरप अराजकता थी अत्याचार था दंगे थे आज जब उनके द्वारा कोई भी बात कही जाती है तो एक ही बात कहता हूँ सौचुहे खाकर बिल्ली हच्चुचे अखलेश ह्यादोजी के इस समय जो बयान आते रहते हैं उन बयान का एक ही जबाब है इसलिए अखलेश आदोजी यानि समाजवादी पार्टी के मुखिया उत्तरप्रदेश के पूर मुख्वंतरी जब उप्तरप्रेस की वागडोर समाले ते सरकार चलाते थे, तब चारो तरप आरजगता थी, अत्या चार था, गुंडा गर्दी थी, दंगे थे, जमीनों पर कपजे थे, खनन मापिया से लेकर, सराब मापिया से लेकर, नकल मापिया से लेकर, भरती मापिया तक सब सक्री और आज जब उनके द्वारा कोई भी बात कही जाती है तो मैं यही कहता हूं कि जैसे सव सव चूहे खा के बिल्ली हज को चली उदर सीम जोगी कि बटेंगे तो कटेंगे वाले नारे पर कॉंग्रेस ने भी हमला बोला अमेठी से कॉंग्रेस सांसत के शोरिलाज शर्मा ने बीजेपी पर निशाना साधा का कि बीजेपी गंगा जमनी तहजीब खत्म करने की कोशिश कर रही है लेकिन वो अपने प्रयास में काम्याब नहीं हो पाई पूरे बीजेपी का यही है कि समाज को बांतो और राज करो क्योंकि यह घंगा जमनी तहजीब जो है यह हमारे यूपी की पहचान है इसको नश्ट करने की कोशिश बीजे पी कर रहे हैं और यह होगी नहीं कभी क्योंकि यहां पे जो समाज है नीचे तक उनकी आपसी इतनी है कि वो इनके इतने करने से तोटे वाली नहीं है उदर समाजादी पार्टी किनारे जुडेंगे तो जीतेंगे पर केंद्री मंत्री गिरिराज सिंग ने बड़ा हमला बोला अखलेश रादो पर बोलते भी गिरराज सिंग ने कहा कि अखलेश रादो का डियने तो वही है ना जिनके पिताजी रामभक्तो पर गोली चलवा चुके हैं इनका डियने तो यही है जोडोगे तो जीतोगे अखलेश जादब के पिताजी ने क्या किया था उसी डियने के अखलेश जादब हैं जिन्होंने राम भक्तों पे गोली चलाई थी इनका डियने तो वही है उनको जोरोगे तो जीतोगे उनका यही है और इस बीच आसम के सियम हिमंत विस्टो सर्मा ने विपक्ष के निताओं पर बड़ा हमला बोला उन्हों ने कहा कि राहूल गांधी हमंत सुरेन तेजस्व यादो लालू यादो ये सभी निता मिलकर हिंदू समाज को बाटने का काम कर रहे हैं हमंत ने कहा कि हिंदू एक नहीं रहेंगे तो सेफ नहीं रहें गुल गांधी हो या हमन सुरेन हो या इंडी गदबंधन का तेज़स्री जादब हो लालू जादब हो सारे लोग आज हिंदू समास को बातने का काम कर रहा हैं हमारे ये मानना है अगर सनातन और हिंदू समास एक रहेगा तो हम सेफ रहूंगा नहीं तो हमारे जारखान जैसा प्रडेश, इर्फान अनसारी, आलमगीर आलम जैसा लोग दुबारा कपजा कर ले बटेंगे तो कटेंगे के बाद अब वारांसी में हिंदू को जातियों में नहीं बटने का पोस्टर जारी हुआ है पोस्टर में हिंदू को एक जुट रहने और जातियों में नहीं बटने के अपील की गई है पोस्टर में लिखा गया है हिंदू जात में बटेंगे तो बांगलादेश जैसा कटेंगे वारांसी के लंका अक्षित्र में पोस्टर लगाया गया है विजेपी नेता विवेक सिंग ने पोस्टर लगवाया है विवेक सिंग कहें कहना है कि हिंदू जात में बटेंगे तो बांगलादेश जैसा हाल हो जाएगा प्रकास में ये संदेश देना चाहता हूं कि अगर आप लोग जाती में बटेंगे तो जैसा कि आप लोग भी बंगलादेश का तक्ता पलट आप लोगों ने देखा हिंदू भाईयों पर किस प्रकास से अपते अचार हुआ है वो हम लोगों से कहीं छिपा नहीं है तो इस प्रकास में ये संदेश देना चाहता हूं कि आप सभी लोग एवजुठ हो कर रहें जाती पाती में मत बटें और सनातनी हिंदू जितने भाई हैं हिंदू राष्ट की कामना को ले करके सभी लोग हमारे साथ कारे करें